EOW की टीम कहां कहां पहुंची हुई है। छत्तीसगढ़ में Mahadev Satta App मामले से जुड़ा हुआ मामला है, लगातार एक्शन में है EOW और EOW की टीमें सुबह से रायपुर हो, दुर्ग हो, भिलाई, सुहेला, कांकेर और राजनांदगांव में एक साथ कार्रवाई कर रही है। EOW के अधिकारियों के साथ बड़ी संख्या में सुरक्षा बल भी इस कार्रवाई में मौजूद हैं। यानी पिछले दिनों Mahadev Satta App के आरोपियों को रिमांड में लेकर EOW ने पूछताछ की थी और इस दौरान जो नाम सामने आए थे उनके घरों और आरोपियों से जुड़े लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। EOW की टीम निलंबित एएसआई चंद्रभूषण वर्मा के घर पर भी जांच करने पहुंची है। इसके अलावा कांकेर में पुलिस आरक्षक विजय पांडे के घर पर EOW ने दबिश दी है। तो तीस से ज्यादा ठिकानों पर छापेमार कार्रवाई की जा रही है। रायपुर, सुहेला, कांकेर और दुर्ग राजनांदगांव की देखिए तस्वीरें सामने आई हैं जब EOW का बड़ा एक्शन सामने आया है। विजय पांडे के घर पर, यानी कि पुलिस आरक्षक हैं विजय पांडे, जिनके घर पर भी EOW ने दबिश दी है और लगातार ऐसे नामजद जो आरोपी हैं उनके ठिकानों पर कार्रवाई की जा रही है। लगातार यहां टीम पहुंची हुई है और कोई अपनी घटना ना घटित हो इसकी वजह से सुरक्षा के जो जवान हैं वो भी बाहर तैनात किए गए हैं। तो सुरक्षा घेरा बनाया गया है और तीस से ज्यादा ऐसे ठिकाने हैं जहां आज सुबह पांच बजे से इस तरह की कार्रवाई जारी है और अब देखना होगा आगे क्या कुछ खुलासा होता है। तो Mahadev Satta App मामले से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है जहां तीस से ज्यादा ठिकानों पर एक्शन किया जा रहा है। इसके पहले लगातार यहां पर चुनाव चल रहा था छत्तीसगढ़ में, इस वजह से कार्रवाई रुकी हुई थी, EOW एक्शन में नहीं थी। तो Mahadev Satta App से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला लगातार सुर्खियों में इसके पहले भी सामने आ चुका है। तो ये देखिए चार तस्वीरें सामने आई जहां टीम आज सुबह से पहुंची हुई है। छत्तीसगढ़ में Mahadev Satta App मामला और EOW पूरी तरह से अब कह सकते हैं कि एक्शन में है। भिलाई, दुर्ग, कांकेर, राजनांदगांव समेत कई ऐसे इलाके हैं जहां पर कार्रवाई की जा रही है। EOW के अधिकारियों के साथ बड़ी संख्या में सुरक्षा बल भी यहां पर जुटी हुई है, कार्रवाई के दौरान मौजूद है। हालांकि टीम बनाई गई है छह से सात लोगों की, जिसमें डीएसपी रैंक के कई अधिकारी भी हैं। और दुर्ग से आनंद नारायण ओझा हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए, उनसे भी हम जानने की कोशिश करते हैं दुर्ग की क्या तस्वीरें सामने आई। आनंद, अगर हम बात करें तो किस कितनी सदस्यों की टीम पहुंची हुई है, किस तरह का घेरा बनाया और किसके घर पर पहुंची हुई है?
देखिए दो तस्वीरों को देख लीजिए, पहले एक इनोवा, एक दूसरी गाड़ी, तीसरी गाड़ी, मतलब लगभग चार गाड़ियां आपको दिख रही है। सामने सहेली ज्वेलर्स है और जस्ट बगल में हमारे कैमरा सही दिखा रहे हैं सांखला ज्वेलर्स है। बीच में सावलानी ट्रेडर्स में छापा नहीं पड़ा है, लेकिन दो जो ट्रेडर्स है इसमें लगभग एक, इसमें टीम में सात लोग हैं और अगल बगल भी गाड़ियां जो खड़ी है उसमें कम से कम मिला के यहाँ बीस से बाईस सदस्यों की टीम जो कि आईएनएच के कैमरे में सामने दिख रही है वो यहाँ दिख रही है। और लगातार यहाँ पर चाहे सहेली ज्वेलर्स के कार्यालय की बात की जाए, उसके अन्य ठिकाने रिसाली और घर में, उसके अलावा सांखला ज्वेलर्स के दुर्ग स्थित घर में, और इस कार्यालय मतलब कि ज्वेलर्स भी है और कार्यालय भी कहा जाता है। तो यहाँ और नेहरू नगर में एक बड़ा मामला कहा जाता है कि अब तक जिसको EOW छू के निकल जाती थी, दिलीप चंद्राकर जो कि सौरभ चंद्राकर के सगे चाचा है, नगर निगम में कर्मचारी रहे हैं, उनका नेहरू नगर में पुराना निवास था, लेकिन अब सूर्या मॉल में बड़ा बंगला हो गया है, तो उस बंगले को भी खंगालने EOW की टीम पहुंच गई है। डीएसपी रैंक के अधिकारी जिस प्रकार से आप कह रहे थे उसमें भी डीएसपी रैंक के अधिकारी हैं, एक प्रोविजनल अधिकारी है और लगभग तेरह जो सुरक्षा का जो मानक पुलिस के वो है, और साथ में सीएएफ ताकि केंद्रीय अर्धसैनिक बल है, ताकि किसी प्रकार का कोई घटना हो, चाहे कोई अपना भाव व्यक्त करे या फिर विरोध करे तो उसको सुरक्षित कर सके, ये यहाँ पर कार्रवाई प्रभावित ना कर सके, वो टीम लगी हुई है।
बिल्कुल,
अभी ये कहा जाए कि दायरा बढ़ेगा। कल एसीबी की टीम पहले ही पप्पू ढिल्लों की जांच करी थी, आज ये
तो बिल्कुल आनंद हमें बता रहे हैं कि टीम जिस तरह से पहुंची हुई है और लगातार कार्रवाई की जा रही है। Mahadev Satta App से जुड़ा हुआ है पूरा मामला है। पंद्रह हजार करोड़ रुपए के Mahadev Satta App मामले में जो जो भी दोषी है उनके घरों पर इस तरह से छापेमारी की जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया, नजर बनाए रखिए आनंद। तो अलग अलग जिलों में EOW की टीम इस पूरे मामले में जुड़े हुए लोगों के ठिकानों पर दबिश दे रही है। कार्रवाई शुरू हो चुकी है और इसमें पुलिस कर्मचारी शामिल हैं, व्यापारी शामिल हैं और ऐसे कई ऐसे लोग हैं जो इस मामले में आरोपित हैं। तो लोकसभा चुनाव का तीसरा चरण जैसे ही पूरा हुआ, छत्तीसगढ़ में Mahadev Satta App मामले ने एक बार फिर से जोर लगा दिया है, हड़कंप मचा हुआ है।
जी देखिए, अभी हम जो है <clears throat> जहां पर छापे की कार्रवाई हो रही है चंद्रभूषण वर्मा के घर के पास, और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है अंदर में जो है पुलिस के जो जवान हैं, महिला और पुलिस कर, पुरुष पुलिसकर्मी हैं, वे लगातार अंदर बाहर की ओर बैठे हुए और अंदर में जो है जो EOW और एसीबी के अधिकारी हैं वे अपनी कार्रवाई कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि सौ से अधिक पुलिस के जवान जो है EOW और एसीबी को मुहैया कराए गए थे और देर रात जो है पूरी तैयारियां कर ली गई थी, जो कागजी कार्रवाई होनी है वे पूरी कर ली गई थी Mahadev Satta App मामले में कार्रवाई को लेकर। और यहाँ पर जो है चंद्रभूषण वर्मा के दो हाउस हैं जो कि संतोषी नगर इलाके में है, यहाँ पर कार्रवाई चल रही है। एक, एक मकान आगे भी है और आप देख सकते हैं यह जो सरकारी गाड़ी है दो number CG zero two A U double seven eight six, तो डीएसपी स्तर के अधिकारी भी यहाँ पर हैं, साथ ही साथ जो है टीआई स्तर के अधिकारी, हवलदार वगैरह हैं, सारी चीजें जो है ये सारी कार्रवाई चल रही है। इसके अलावा बात करें मुजगहन में सृष्टि वाटिका है, वहां पर भी जो है चंद्रभूषण वर्मा का आलीशान बंगला बताया जा रहा है। अब ये वहां पर भी पूरी कार्रवाई चल रही है और आप देख सकते हैं आगे भी जो दो, दो गाड़ियां और खड़ी हुई है, आगे एक और मकान है जो कि चंद्रभूषण वर्मा का ही और उनके रिश्तेदारों का बताया जा रहा है। इसके अलावा जो है पूरे प्रदेश की बात करें तो प्रदेश में जो है दुर्ग के अलावा जो है कांकेर के चारामा में कार्रवाई चल रही है, महासमुंद में चल रही है, बलौदाबाजार में चल रही है, बिलासपुर में भी यह कार्रवाई चल रही है। बताया जा रहा है कि इस बार जो है छापे की कार्रवाई को लेकर काफी बड़ी तैयारी की गई थी EOW और एसीबी की ओर से। कहीं भी ऐसा महसूस न हो कि EOW और एसीबी किसी को राहत देने की कोशिश में है, तो लगातार जो है पहले पूछताछ का दौर चला। जेल से महादेव सट्टा मामले के जो आरोपी हैं चंद्रभूषण वर्मा, सतीश चंद्राकर, इसके अलावा भीम सिंह यादव, अमित अग्रवाल और सुनील दम्मानी, इन इन सबको रिमांड पर लेकर अभी भी EOW की रिमांड पर रखा गया, उनसे जानकारियां जुटाई गई। इसके अलावा जो एक साइबर के टीआई थे उनसे लगातार तीन दिन दस दस घंटे की पूछताछ की गई थी। ये लगातार जो है सारी जानकारी जानकारियां जुटाई जा रही थी, किसके किसके तार जो है महादेव सट्टा से जुड़े हुए। और ये गाड़ियां भी देख सकते हैं, इस गली में एक और मकान है जहां पर छापे की कार्रवाई अभी चल रही है। आपको बताना चाहूंगा कि लगातार जो है EOW और एसीबी पूरे प्रकरण में जो है सारे राज खोलने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ये मकान दिख रहा है, यहाँ पर जो पुलिस के जवान हैं वे कार्रवाई कर रहे हैं। सुबह पांच बजे से जो है पूरी टीम डटी हुई है। देर रात जो है अधिकारी जो है ये माना जा सकता है कि कोई भी अधिकारी पुलिस के जवान जो है सोए नहीं है, पूरे रात भर तैयारियां चली है, क्योंकि 25 से अधिक जगह छापे की कार्रवाई की जा रही है, जिसमें पुलिस कर्मियों का मकान है। कांकेर में भी जो एक पुलिसकर्मी है उसके भी मकान में कार्रवाई चली। इसके अलावा बताया जा रहा है कि सराफा कारोबार और हवाला कारोबार से जो जुड़े अधिकारी हैं, जुड़े जुड़े लोग हैं, उनके यहाँ महादेव सट्टा मामले में कार्रवाई की जा रही है और लगातार जो है यह कार्रवाई का दौर देखने को आगे भी मिल सकता है, क्योंकि आज जहां छापे की कार्रवाई हुई है वहां पर से कुछ न कुछ साक्ष्य, सबूत, जानकारियां जरूर जो है EOW और एसीबी की टीम को मिलेगा। और इसके बाद जो है कहीं ना कहीं जो है जो कार्रवाई का कार्रवाई का जो दायरा है वह व्यापक स्तर पर आने वाले दिनों में और देखने को मिल सकता है, क्योंकि Mahadev Satta App मामले के जो तार थे वे कहीं ना कहीं दुर्ग से जुड़े हुए थे और इस मामले को लेकर Haribhoomi और आईएनएच ने लगातार जो है अब इसे प्रमुखता से खबरों में प्रकाशित किया, प्रसारित किया और इसका असर है कि जो हजारों करोड़ों का साम्राज्य।
तो हजारों करोड़ों का साम्राज्य यानी कि पंद्रह हजार करोड़ मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है। जब यहाँ से छह से सात लोगों की टीम बनाई गई है, डीएसपी के रैंक के अधिकारी मौजूद हैं और EOW की टीम में टाइपराइटर भी है बताया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया मनोज जानकारी के लिए। और Mahadev Satta App मामले में लगातार एक्शन लिया जा रहा है। इसके अलावा कांकेर में भी पुलिस आरक्षक विजय पांडे के घर पर EOW ने दबिश दी है।